रुपौली विधानसभा उपचुनाव में फिर एक बार निर्दलीय प्रत्याशी ने बाजी मार दिया है और उसके बाद इस बात की चर्चा जोरों पर आ गई है कि न तो रुपौली विधानसभा के उपचुनाव में pappu yadav का जादू चला और ना ही नीतीश कुमार का। राष्ट्रीय जनता दल की प्रत्याशी bima bharti जो है तीसरे नंबर पर चली गई और उनको जो वोट आया है वो तीस हजार एक सौ चौदह वोट आया है और लगभग सैंतीस हजार वोटों से वो चुनाव हार गई हैं। अगर हम जनता दल यूनाइटेड के प्रत्याशी कलाधार मंडल की बात करें तो वो दूसरे नंबर पर रहे हैं और उनसठ हजार पांच सौ अठहत्तर वोट जो है उनको प्राप्त हुआ है। वो बिरासी सौ चार वोट से चुनाव हार गए हैं और फिर निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह जो है बिरासी सौ चार वोटों से चुनाव को जीत गए हैं और न सिर्फ चुनाव जीते हैं बल्कि रुपौली विधानसभा उपचुनाव को जो सेमीफाइनल करार दिया जा रहा था कि nda और महागठबंधन के बीच में ये सेमीफाइनल मुकाबला है, उस सेमीफाइनल मुकाबले को एक तरह से यूं कहिए कि या तो टाई हो गया है या फिर ज-, मतलब कोई भी पार्टी अपने आप को साबित करने में सफल नहीं हो पाई है। कलाधार मंडल जो है शुरुआती दौर से लीड कर रहे थे और सातवें दौर की काउंटिंग आते आते शंकर सिंह विजेता बनने लगे और फिर वो लीड करने लगे और बारहवें और अंतिम राउंड के आते आते बिरासी सौ चार वोटों से शंकर सिंह ने इस चुनाव को जीत लिया है। अब उसके बाद तमाम खबरें चलने लगी हैं। खबरें ये चलने लगी हैं कि वो pappu yadav जिसने bima bharti को अपना बेटी करार दिया था, वो pappu yadav जिसने bima bharti को अपना समर्थन दे दिया था, उन्होंने ठीक ढंग से सपोर्ट bima bharti का नहीं किया। और खबरें ये चल रही हैं कि pappu yadav आंतरिक तौर पे जो है वो सपोर्ट कर रहे थे किसको, तो शंकर सिंह को। वही शंकर सिंह जो निर्दलीय बाजी मार गए हैं और इस कारण से इस बात की चर्चा अब जोरों पर है कि आने वाले विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल कब होगा, क्योंकि अभी चार विधानसभा की और सीटें बची हैं जिस पर उपचुनाव होना बाकी है और उस सीट पर पता चलेगा कि कौन सी पार्टी कितना दमखम दिखा रही है और कितना पावर में है। बाकी फिलहाल ये खबर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि पूर्णिया लोकसभा का चुनाव जब हो रहा था तो pappu yadav निर्दलीय चुनाव जीत करके आए थे और हराने वाले वही pappu yadav किसको हराए थे, तो bima bharti को हराए थे। bima bharti लोकसभा चुनाव में भी तीसरे नंबर पर रही थी, उनका जमानत तक जब्त हो गया था और फिर राष्ट्रीय जनता दल ने एक बार फिर से उनको विधानसभा उपचुनाव में मौका दिया, इसमें भी वो बुरी तरीके से चुनाव हारी और इस बार भी वो तीसरे नंबर पर रही। हमने शुरुआती दौर में खबर किया था चुनाव खत्म होने के बाद अगले दिन और ये बताया था कि bima bharti जो है चुनाव में नहीं है, लड़ाई जो है शंकर सिंह और कलाधार मंडल के बीच होनी है और अंततः वही सत्य साबित हुआ। कलाधार मंडल और शंकर सिंह के बीच जो है कड़ी टक्कर देखने को मिली। कुछ समय तक शंकर सिंह से ज्यादा आगे चल रहे थे कलाधार मंडल और कलाधार मंडल छठे राउंड तक आगे चलते रहे और सातवां राउंड का जैसे ही काउंटिंग खत्म हुआ 501 वोट से आगे चलने लगे शंकर सिंह और उसके बाद ये लीड बढ़ते गई और शंकर सिंह अंततः विजेता घोषित हो गए। अब सवाल यह है कि शंकर सिंह चुनाव जीत चुके हैं, निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पे जीते हैं और चुनाव लड़ने से ठीक पहले उन्होंने लोजपा से अपना इस्तीफा दिया था। तो अब शंकर सिंह चुनाव जीतने के बाद कौन सी पार्टी का दामन थामेंगे? क्या वो एक बार फिर से चिराग पासवान की पार्टी में जाएंगे या फिर जनता दल यूनाइटेड में जाएंगे या फिर किसी और पार्टी में जाएंगे या फिर निर्दलीय ही रहेंगे? सवाल इसलिए क्योंकि शंकर सिंह जो है लोजपा के बहुत सच्चे सिपाही माने जाते हैं और चिराग पासवान के पसंदीदा कैंडिडेटों में से एक है। ये शंकर सिंह जो है जनता दल यूनाइटेड से 2020 का विधानसभा चुनाव हार गए थे, दूसरे नंबर पर रहे थे। उस समय bima भारती जीत गई थी और इस बार bima भारती को बहुत पीछे छोड़ दिए और कलाधार मंडल को पीछे छोड़ते हुए शंकर सिंह बाजी मार गए हैं। शंकर सिंह के बाजी मारने को लेकर के एक फैक्टर ये भी चल रहा है कि शंकर सिंह का जो चुनाव निशान था वो कैंची छाप था और कैंची छाप pappu yadav का भी चुनाव निशान था और इस कारण से भी शायद लोगों के मन में शंकर सिंह के लिए सद्भावना थी और इस कारण से शंकर सिंह जीत गए हैं। बाकी आपको क्या लगता है ये शंकर सिंह के जीतने के पीछे का वजह क्या हो सकता है? और दूसरा सबसे बड़ा प्रश्न कि आपको क्या लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल ने एक बार फिर से bima भारती को मौका दिया, उन वो मौके पर खरी नहीं उतर पाई, इसमें किसकी गलती है? अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।